स्वागत है आपका इंश्योर Civil Services पर। मेरा नाम है सौरभ यादव और आज के लेक्चर में जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत हम लोगों का छठवां लेक्चर या सातवां लेक्चर है जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत। आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। अगर आप उत्तर प्रदेश पीसीएस दे रहे हैं तो पीसीएस प्री की जो डेट है बारह जून को जाकर उत्तर प्रदेश स्पेशल के सभी लेक्चर देख लीजिए। और बिहार भी दे रहे हैं तो बिहार स्पेशल के लेक्चर देख लीजिए और उत्तराखंड भी दे रहे हैं तो उत्तराखंड स्पेशल के भी लेक्चर देख लीजिए। साथ ही साथ प्रियांशु सर लाइव चल रहे हैं नौ बजे रेगुलर नाइन पी शाम को रेगुलर नौ बजे रह रहे हैं। और ये अविनाश शर्मा सर, अविनाश शर्मा सर जो है कि वो जियोग्राफी पढ़ा रहे हैं, वो भी उनका एक लेक्चर आ चुका है तो उसको भी देख लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा आपको। ओके, आज हम लोग पढ़ेंगे समावेशी विकास यानी कि इंक्लूसिव ग्रोथ। इंक्लूसिव ग्रोथ होता क्या है, समावेशी विकास होता क्या है। समावेशी मतलब समावेश करना, किसका समावेश करना, सभी लोगों का समावेश करना, मतलब ऐसा विकास करना कि जिसमें सभी लोगों को कुछ न कुछ लाभ हो। सभी लोग कौन, सभी लोग मतलब भारत के सभी लोगों का, सभी सेक्शन, सभी वर्गों का, ठीक है। ऐसा ना हो कि रिलीजन, रिलीजन रेस, ऐसा ना हो कि religion, race, caste, sex, place of birth, इन सब के बेस पे किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो, ठीक है। तो इस प्रकार का विकास करना कि सबको फ़ायदा हो। अभी हम लोग आगे अलग-अलग डिफिनीशन, जैसे कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा क्या डिफिनीशन दी गई है, OECD के द्वारा क्या डिफिनीशन दी गई है, वो सब भी देखेंगे। आज समावेशी विकास को एकदम विकसित कर देंगे। ओके, पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं आप तो देख लीजिए, फ़ायदा आपको ही होगा, बाकी हमारा क्या जाता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले OECD, OECD हम जब भी लेक्चर लेते हैं तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं। तो आप लोग बताइएगा, OECD के बारे में सर्च करिएगा थोड़ा सा और उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद थोड़ा सा कमेंट कर दीजिएगा, कम से कम दो लाइन में कमेंट करिएगा। OECD क्या है, काम क्या करता है OECD, ज़रूर कमेंट करिएगा। OECD क्या कह रहा है, इंक्लूसिव ग्रोथ की डिफिनीशन क्या कह रहा है कि OECD कह रहा है कि inclusive growth is economic growth that is described fairly across society and create opportunities for all। मतलब कि, अ, OECD के अनुसार समावेशी विकास ऐसा आर्थिक विकास है जो पूरे समाज में उचित रूप से वितरित किया जाता है और सभी के लिए अवसर पैदा करता है। ओके, और विश्व बैंक क्या कहता है? विश्व बैंक क्या डेफिनेशन दे रहा है कि समावेशी विकास का तात्पर्य विकास की गति और पैटर्न दोनों से है जो आपस में जुड़े हुए हैं और उन्हें एक साथ संबोधित किया जाना चाहिए। Inclusive growth refers refers both to the pace and pattern of growth which are interlinked and must be addressed together. Okay, साथ ही साथ यूएनडीपी क्या कहता है? UNDP, United Nation Development Programme, UNDP UNDP और कौन सी और संस्था है जिसके साथ मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स जारी किया जाता है? इसको आप लोग कमेंट करिएगा। और M P I M P I multi dimensional poverty index कब से जारी किया जा रहा है? क्वेश्चन सीधे सीधे पूछा गया है, क्वेश्चन पीसेस में सीधे सीधे प्री में पूछ लिया गया है कि मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स किस ईयर से जारी किया जाता है, तो ज़रूर आप लोग कमेंट करिएगा। ओके, ठीक है। तो यूएनडीपी के अनुसार समावेशी विकास, यूएनडीपी ने समावेशी विकास को उस प्रक्रिया और परिणाम के रूप में वर्णित किया है जहां लोगों के सभी समूहों ने विकास में भाग लिया है और इससे समान रूप से लाभान्वित हुए हैं। Okay, UNDP has described inclusive growth as the process and the outcome where all groups of people have participated in growth and have benefited equitably from it. Okay, ठीक है। समावेशी विकास में व्यापक विकास, साझा विकास, गरीब समर्थक विकास शामिल होता है। क्या क्या विकास शामिल होता है? Inclusive growth entails comprehensive growth, comprehensive growth, shared growth and pro poor growth. Okay, गरीब समर्थक विकास। ओके, यह किसी देश में गरीबी की तीव्र वृद्धि दर को कम करता है और देश के विकास में लोगों की भागीदारी को बढ़ाता है। ओके, समावेशी विकास समाज के हर वर्ग को होने वाले लाभों के साथ संसाधनों का निष्पक्ष आवंटन करता है, लेकिन संसाधनों का आवंटन समाज के इच्छित अल्पकालिक और दीर्घकालिक लाभों जैसे उपभोक्ता वस्तुओं की उपलब्धता, लोगों की पहुंच, रोजगार, जीवन स्तर आदि पर केंद्रित होना चाहिए। ओके, तो हमने यहाँ पर क्या देखा, OECD के बारे में देखा जिसने डिफिनीशन दी है किसकी, समावेशी विकास की, और दूसरी चीज़ वर्ल्ड बैंक के बारे में, और तीसरी यूएनडीपी के बारे में। तो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है ना भैया। ओके, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर समावेशी विकास से जब भी मेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है तो समावेशी विकास में सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है कि चैलेंजेस क्या हैं भारत के सामने, की समावेशी विकास के लिए चैलेंजेस क्या हैं और क्या-क्या स्टेप्स सरकार के द्वारा लिए गए हैं। और ये भी पूछा जाता है कि जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं क्या वो पूरी तरीके से ए, पूरी तरीके से जो डिमांड है, जो ज़रूरत है विकास करने की, वो पूरा हो रही है। तो ये सब चीज़ें इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं और पूछे जाते हैं। हमेशा इंक्लूसिव ग्रोथ, समावेशी विकास, समावेशी विकास, समावेशी विकास न्यूज़ में ही बना रहता है एक समावेशी विकास, इंक्लूसिव ग्रोथ। तो ये डेफिनेशन है। अब हम देखते हैं कि इसके एलिमेंट्स क्या हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ के एलिमेंट्स क्या-क्या हैं, तो कैसे इंक्लूसिव ग्रोथ की जाएगी। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट किया जाएगा। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट क्या किया जाएगा, जैसे कि सरकार एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत सी स्कीम लेके आई है कि कृषि का विकास हो। कैसे विकास होगा, जैसे सरकार की योजनाएँ हैं, हाँ, पीएम कुसुम योजना, पीएम कुसुम योजना, ठीक है, पीएम कुसुम योजना, साथ ही साथ मैकेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर के लिए और भी सीड प्रोवाइड करने के लिए, फर्टिलाइज़र के लिए बहुत सी स्कीम्स हैं, बहुत कुछ इस पे आप लिख सकते हैं। ओके, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन मतलब समावेशी विकास के तत्व क्या है कि पहले तो एग्रीकल्चर की बात करें, दूसरी हम बात करें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन किया जाए, ऐसा विकास हो कि लोगों को रोजगार भी तो मिले, रोजगार मिले, ठीक है। इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन भी है इंक्लूसिव ग्रोथ में, ऐसा नहीं कि इन्वायरमेंट को एक तरफ एक किनारे रख दिए कि हाँ विकास हो रहा है, विकास हो रहा है, लेकिन इन्वायरमेंट जो है पूरे तरीके से ख़राब हो चुका है, रहने लायक नहीं रह गया है, तो ऐसा विकास नहीं होना चाहिए, हमें इन्वायरमेंट को भी ध्यान में रखना होगा। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, इंडस्ट्री का भी विकास हो, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी हो, तो एलिमेंट्स क्या-क्या हैं, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी। Reduction in regional disparities, regional, regional क्षेत्रीय आधार पे जो विषमताएँ हैं उसको भी दूर करना है, ठीक है, ऐसा इंक्लूसिव ग्रोथ हो। जैसे कि हमने ग्रीन रिवोल्यूशन में बताया था कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश को ग्रीन रिवोल्यूशन की वजह से फ़ायदा हुआ था, लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश को ग्रीन रिवोल्यूशन से फ़ायदा बहुत कम हुआ था। ग्रीन रिवोल्यूशन का, हरित क्रांति का सबसे बड़ा ड्रॉबैक्स यही निकल के आया कि ये कुछ ही क्षेत्रों तक सीमित रह पाई थी। ओके, ठीक है। और आगे चीज़ है, आगे क्या है, social sector development, social sector development भी करना है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम भी, ऐसा विकास होना चाहिए कि इनकम के बीच में डिस्पैरिटी ना हो। ओके, तो इनकम जो है कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो। पावर्टी रिडक्शन सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ है पावर्टी रिडक्शन, गरीबी उन्मूलन, ऐसे ऐसे प्लान लाने चाहिए कि गरीबी को उन्मूल, गरीबी का उन्मूलन किया जा सके। ओके, बहुत से प्लान सरकार के द्वारा, चाहे प्रेजेंट टाइम की सरकार हो चाहे पीछे की सरकार हो, आप लोग क्लास इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी जरूर पढ़िएगा अगर आप लोग आईएएस, पीसीएस या फिर डीएसपी साहब या एसडीएम साहब बनना चाहते हैं तो।
ज़रूर पढ़िए, इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस एनसीईआरटी ज़रूर पढ़िए। कुछ ऐसी एनसीईआरटीज़ हैं जिनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके बुद्धि का भी विकास बहुत धीरे-धीरे होगा। ओके, सीधे-सीधे इन सबको पढ़िए, लेकर पढ़िए। अभी समय है, अभी एग्ज़ाम में थोड़ा समय है तो पढ़िए, ठीक है। सिर्फ पीटी के पीछे मत भागिए, पीटी के पीछे भागते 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 लास्ट में मेंस में लटक जाएंगे, ठीक है। तो पीटी के साथ साथ मेंस की भी तैयारी करिए। पीटी महत्वपूर्ण है, मेंस भी महत्वपूर्ण है। ओके, तो चलिए पॉवर्टी रिडक्शन, तो हमने क्या देखा, एलिमेंट्स क्या क्या हैं इंक्लूसिव ग्रोथ के? गरीबी उन्मूलन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, एग्रीकल्चर का development, environment protection, industrial development, reduction in regional disparities, social sector development, equal distribution of income. आपको यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, अब कुछ विशेषताएं हैं, क्या है समावेशी विकास की मुख्य विशेषताएं? बहुत सोर्स को देखने के बाद वहाँ से चीज़ें उठाई जाती हैं। यहाँ पर आपको एक बेहतर, एक तरह से अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो प्रॉपर सब कुछ आपकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग इसकी हो सकती है। कई सोर्सेस से लेकर आपको यहाँ पर लेक्चर दिए जाते हैं, ठीक है। Salient features of inclusive growth क्या क्या हैं कि address the constraints of the excluded and marginalised sections. वही जो चीज़ें पीछे हम बता रहे हैं कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, रीजनल डिस्पैरिटी नहीं होना चाहिए, बहिष्कृत और हाशिए पर पड़े लोगों की बाधाओं को दूर करना, ये सब विशेषताएं हैं इसकी। Participation from all section of society, समाज के सभी वर्गों की भागीदारी होनी चाहिए, इस प्रकार का विकास होना चाहिए। प्रति व्यक्ति आय के बीच जो असमानताएं हैं उनको ख़त्म करना चाहिए। कहाँ कहाँ पर? डिफरेंट सेक्टर ऑफ इकोनॉमी में, डिफरेंट सेक्शंस ऑफ सोसाइटी में, रूरल और अर्बन में, ग्रामीण और शहरी के बीच में, और डिफरेंट जेंडर्स में। ऐसा ना हो कि मेन को ज़्यादा सैलरी मिले और वुमेन को कम सैलरी मिले, मतलब कि आ, क्या है कि इक्वल, इक्वल क्या बोलते हैं, equal pay for equal work, equal pay for equal work. किस आर्टिकल में ये लिखा गया है, किस आर्टिकल में, डीपीएसपी के किस आर्टिकल में, किस अनुच्छेद में ये दिया गया है। अब डीपीएसपी क्या है? राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं जो भारत के संविधान के पार्ट थ्री यानी भाग तीन में डीपीएसपी के बारे में है। भाग तीन में ये कि नहीं, भाग, भाग तीन ही नहीं, भाग चार में है, सॉरी, भाग चार में डीपीएसपी है। डीपीएसपी, डीपीएसपी क्या है? डीपीएसपी एक तरह से गाइडलाइंस हैं गवर्नमेंट्स को, गवर्नमेंट्स जो हैं राज्य सरकारें और केंद्र सरकार को गाइडलाइंस है कि जो भी कानून बनाया जाए इनको ध्यान में रखकर बनाया जाए। ओके, तो किस आर्टिकल में equal pay for equal work की बात की गई है, इसको आप लोग कमेंट करिएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। गैर भेदभावपूर्ण भेदभावपूर्ण नॉन डिस्क्रिमिनेटरी होना चाहिए, ये इसकी विशेषताएं हैं। Higher potential of poverty reduction, ensure access of people to basic infrastructure and basic services या capabilities such as basic health and education. This access should include not only the quantity but also quality, quality of these basic services. Okay, include poor, lagging socio-economic groups and lagging regions as well as their partners in this growth. गरीब, पिछड़े एवं सामाजिक आर्थिक समूहों और पिछड़े क्षेत्रों को शामिल करना है और साथ ही वे इस विकास में भागीदार हैं, इसलिए इस प्रकार की विकास की योजनाएँ लानी चाहिए जिसके कारण इंक्लूसिव ग्रोथ हो सके। ओके, चलिए अब आगे देखते हैं कि चैलेंजेस क्या है, इंक्लूसिव ग्रोथ के चैलेंजेस क्या हैं भारत के सामने। सबसे पहला चैलेंज है कि गरीबी है, दूसरा बेरोजगारी, यही चैलेंज है, इन्हीं सबको ख़त्म करने की बात होती है। कृषि का बहुत पिछड़ापन है, इश्यूज विथ सोशल डेवलपमेंट, सामाजिक विकास के मुद्दे बहुत से हैं, तो रीजनल डिस्पैरिटीज़ है, तो ये चैलेंजेस हैं। अब चैलेंजेस क्या क्या हैं, किस प्रकार से हैं, जैसा हमने कहा कि बहुआयामी गरीबी सूचकांक, मल्टी पावर्टी इंडेक्स, ठीक है, पावर्टी की अगर हम बात करें तो मल्टी पावर्टी इंडेक्स कौन जारी करता है और कब से जारी हो रहा है, इसको आप लोग कमेंट करिएगा। इसके अनुसार भारत ने सबसे गरीब क्षेत्रों, समूहों और बच्चों के साथ 2005-6 और 2015-16 के बीच 271 मिलियन लोगों को उठाया है, जिससे गरीबी सबसे तेज़ी से कम हुई। भारत उपराष्ट्रीय स्तर पर सबसे स्पष्ट गरीब समर्थक पैटर्न प्रदर्शित करता है। Okay, still despite the massive gains, 373 million Indians continue to experience acute deprivations. Additionally, 8.8% of population lives in severe multidimensional poverty and 19.3% of population vulnerable to multidimensional poverty. Government तो गवर्नमेंट ने तो स्टेप्स लिए, लेकिन आज भी वर्तमान समय में भी बहुत सी जनसंख्या भारत की जो है गरीब है। बेरोजगारी की बात करें, बेरोजगारी पर कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बता देते हैं कि नेशनल सैंपल सर्वे के आंकड़े के अनुसार, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार, the employment rate among the urban workforce was 7.8% while the unemployment rate for rural workforce was 5.3%, totaling the total unemployment rate 6.1% है। वर्तमान स्थिति शायद 8% तक हो चुकी है। ओके, द क्वालिटी अनएम्प्लॉयमेंट ये चैलेंजेस हैं। निरक्षरता और कृषि पर अधिक निर्भरता कारण भारत में रोजगार की गुणवत्ता और मात्रा कम है। ठीक है, क्या है, the quality and quantity of employment in India are low due to illiteracy and due to over dependence on agriculture. Okay, अगर आप पॉलिटी पॉलिटी की भी अच्छी समझ चाहते हैं तो पॉलिटी के लिए एक N C E R T आपको है, वहाँ उसको पढ़ेंगे, क्लास इलेवेंथ की ही शायद है, उसको पढ़ेंगे तो आपकी समझ और अच्छे तरीके से बनेगी कि किस प्रकार से ये सब चीज़ें हैं, सब समझ में आएगा। Okay, the quality of employment is a problem as more than 80% of people work in the informal sector without any social security. Okay, निम्न कारकों के कारण कम रोजगार वृद्धि, कम निवेश है, रोजगार वृद्धि क्यों नहीं हो पा रही, low investment, low capital utilization in industry, low agriculture growth, कम कृषि विकास है। ओके, और भी चीज़ें हैं कि एग्रीकल्चर बैकवर्ड, कृषि का पिछड़ापन, भारत में चौवालीस परसेंट, फोर्टी फोर परसेंट लोगों के पास कृषि से संबंधित रोजगार है, लेकिन भारतीय जीडीपी में इसका योगदान 16.5% है। ओके, कृषि के मुद्दे इस प्रकार हैं, प्रति व्यक्ति भूमि उपलब्धता में कमी। ओके, जब हम लैंड रिफॉर्म्स इन इंडिया पढ़ रहे थे तो वहाँ पर ये सब चीज़ें देखी गई थी, उस लेक्चर को जाकर देख लीजिएगा, सीधे सीधे आपके सिलेबस में टॉपिक है और सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, रोजगार के हिस्से में धीमी कमी, a slow reduction in share of employment, low labour productivity. क्या है, लेबर की प्रोडक्टिविटी बहुत कम है, क्यों कम है, स्किल नहीं है ना, स्किल नहीं है इसलिए। Decline agriculture yield due to climate change, land degradation and unavailability of water. तो एग्रीकल्चर कृषि पिछड़ापन क्यों है, कृषि क्षेत्र जो है पिछड़ापन क्यों है, तो ये सब चीज़ें हैं, यही सब चैलेंजेस हैं। Okay, disparities in growth across regions and crops, क्षेत्रों और फसलों में वृद्धि में असमानता। इश्यूज विथ सोशल डेवलपमेंट क्या क्या है, समावेशी विकास के लिए सामाजिक विकास प्रमुख चिंताओं में से एक है, लेकिन इसे कुछ समस्याओं का सामना कर, करना पड़ा, जैसे significant regional, social and gender disparities, low level and slow growth in public expenditure, particularly in health and education, the poor quality delivery system, social indicators are much lower for OBC, SC, ST and Muslims, malnutrition among children, India ranks 102 in global hunger index. Global hunger index में 102 ही रैंक है वर्तमान समय में। 2021 की रैंक आप लोग कमेंट करिएगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है। ठीक है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, साथ ही साथ कौन से इंडिकेटर्स हैं, कौन से इंडिकेटर्स हैं हंगर इंडेक्स में इतनी कम, कम रैंक है भारत की, कौन से इंडिकेटर हैं उसके बारे में भी आप ज़रूर कमेंट करिएगा, उसको भी कमेंट करिएगा। कमेंट आप लोगों के बहुत कम आते हैं, बहुत कम लोग मेंस के लेक्चर्स देख रहे हैं, उनको समस्याएं होंगी। वैसे लेक्चर्स फ्री में मिल रहे हैं, जब तक इंसान पैसा नहीं देता तब तक उसकी वैल्यू नहीं समझ में आती कि पढ़ें कि ना पढ़ें। फ्री में है ना, तो फ्री में ज़्यादा चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। रीजनल डिस्पैरिटी, रीजनल डिस्पैरिटी क्षेत्रीय विषमता है। Regional disparities are major concern for India. Factors like the caste system, gap between rich and poor contribute to the regional disparity which create a system where some specific groups hold more privilege over others. Some of the regional disparities problems are as follows. क्या है? In the term of literacy rate, Kerala is the most literate state with 100% literacy. On the other hand, literacy rate of Bihar is 63.82%. Kerala की 100% ही है, ठीक है, कमेंट करिएगा इसको भी। In terms of per capita income, Goa per capita income is इतना है 2018 में, while per capita income of Bihar is just one tenth of that is. Okay, तो मतलब यही रीजनल डिस्पैरिटीज मतलब क्षेत्रीय विषमताएं हैं। तो ये सब चैलेंजेस हैं। क्या क्या? रीजनल डिस्पैरिटी, सामाजिक इश्यूज विथ सोशल डेवलपमेंट में कुछ इशू हैं, कृषि क्षेत्र जो बहुत पिछड़ा हुआ है, बेरोजगारी की समस्या है, गबीर, गरीबी की समस्या है, और सरकारों ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं। सबसे पहले स्टेप्स की बात करें कि measures taken to achieve inclusive growth क्या क्या हैं, तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रा-, ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम योजना मनरेगा, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम क्या है, PMEGP, Mudra bank scheme, Pandit Deendayal Upadhyay Grameen Kaushal Vikas Yojana, Deendayal Upadhyay Yojana, national urban livelihood mission, Sarva Shiksha Abhiyan, national rural health mission, Bharat Nirman, Swachh Bharat mission, mission Ayushman, Pradhanmantri Jan Dhan Yojana. जितनी योजनाएं याद आ रही हैं सब लिख दीजिएगा, ठीक है, काहे कि सब कुछ विकास के लिए ही है। जैसे startup India, stand up India, और पिछली सरकारों का लिखना चाहेंगे तो जवाहर रोजगार योजना, इंदिरा आवास योजना, बाकी जो भी योजना है, भारत निर्माण योजना, सब कुछ। Government is working with N G Os and international grouping in policy making. Example क्या है कि भारत में महिलाओं के लिए रोजगार, उद्यमिता के विकास, उद्यमिता के अवसर पैदा करने के लिए यूएनडीपी के साथ साझेदारी में दिशा परियोजना को लागू किया जा रहा है। दिशा, दिशा प्रोजेक्ट, ओके, ठीक है। आगे क्या है, new India at the rate seventy five, ये पुराना टारगेट है। नीति आयोग ने एक strategy for new India at the rate seventy five has the following objectives थे। कुछ ऑब्जेक्टिव हैं जैसे कि 2022-23 तक 9 से 10% तक पहुंचाना था क्या विकास को, 2022-23 तक समावेशी सतत और सहभागी विकास के लिए प्रौद्योगिकी का लाभ उठाना था। तो बहुत सी चीज़ें इसमें दी गई हैं। अब लेकिन वर्तमान समय में 2022 चल रहा है तो इसका इतना महत्व नहीं हो जाता है, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ से लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने समावेशी विकास के लिए कुछ चीज़ें, तीन व्यवहारिक तरीके सुझाए सुझाए। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच, विश्व आर्थिक मंच has suggested three practical ways by which countries can boost social inclusion as well as economic growth. सबसे पहले देशों को अपने नागरिकों की क्षमताओं में सार्वजनिक और निजी निवेश बढ़ाना चाहिए। पहली चीज़ क्या कहे हैं? कहे हैं कि सबसे पहले देशों को अपने नागरिकों की क्षमताओं में सार्वजनिक और निजी निवेश बढ़ाना चाहिए, जो कि सबसे महत्वपूर्ण तरीका है जिससे वे अपनी उत्पादकता वृद्धि की दर को अस्थायी रूप से उठा सकते हैं। ठीक है, Countries should increase public and private investment in their citizens' capability, which is the most important way they can durably lift their rate of productivity growth. तो पहला चीज़ यही बताए हैं कौन, विश्व आर्थिक मंच ने। दूसरा, सरकारों को नियोक्ताओं और श्रमिक संगठनों के साथ मिलकर काम से संबंधित राष्ट्रीय नियमों और संस्थानों को अपग्रेड करना चाहिए। क्या करना चाहिए? Governments together with employers and workers organisations should upgrade national rules and institutions relating to relating to relating to work. These influence the quantity and distribution of job opportunities and compensation, and thus the level of purchasing power and aggregate demand within the economy will increase. Okay, तीसरा क्या है कि देशों को श्रम प्रधान आर्थिक क्षेत्रों में सार्वजनिक और निजी निवेश बढ़ाना चाहिए। श्रम प्रधान आर्थिक क्षेत्रों में सार्वजनिक और निजी निवेश बढ़ाना चाहिए। Countries should increase public and private investment in labour intensive economic sectors. Okay, तो ये तीन चीज़ें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने सुझाए हैं, तीन पॉइंट्स। ओके, तो हमने क्या देखा है कि हमने देखा है समावेशी विकास के बारे में। समावेशी विकास के बारे में अलग-अलग डिफिनेशंस हमने बताया, OECD की डिफिनेशन बताई, विश्व बैंक की बताई और यूएनडीपी की बताई। ओके, उसके बाद उसके एलिमेंट्स हमने बताए कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, पॉवर्टी रिड्यूस करना, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन करना, industrial development, agriculture development, regional disparity खत्म करना, सोशल सेक्टर का विकास करना, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम करना, ये सब एलिमेंट्स बताए हमने। फिर कुछ विशेषताएं हमने बताए और क्या-क्या चैलेंजेस हैं, गरीबी है, बेरोजगारी है, एक कल्चर बैकवर्डनेस है, सामाजिक इश्यूज विद सोशल डेवलपमेंट, सामाजिक विकास के बहुत से मुद्दे हैं, इश्यूज हैं, रीजनल डिस्पैरिटीज़ है, क्षेत्रीय विषमताएं हैं और गवर्नमेंट के द्वारा क्या-क्या स्टेप्स लिए गए हैं इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, इंक्लूसिव ग्रोथ के लिए, समावेशी विकास के लिए, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। और फिर विश्व आर्थिक मंच ने तीन व्यवहारिक जो तरीके सुझाए हैं उसके बारे में हमने देखा है। यहाँ तक आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, अगर आप पूरा लेक्चर देख रहे हैं तो उसको कमेंट ज़रूर करें, सर्च करें। सर्च करते हैं तो थोड़ा विचार किया करिए, सर्च करने के बाद विचार करेंगे, थोड़ा सा दिमाग में घुसेगा तो कभी एग्ज़ाम में याद आ जाएगा, तो एग्ज़ाम में आएगा तो मार देंगे टिक, तो आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। बहुत बहुत धन्यवाद।